हेलो दोस्तों welcome to another video तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे शरीर वाले टॉपिक की, ठीक है? तो देखो यूनिवर्सिटी एग्जाम्स की बात करें तो इसकी वेटेज जो है करीब सिर्फ दो से तीन मार्क्स की है, ठीक है? तो ज़्यादा वेटेज है नहीं, इसलिए हम क्या करेंगे मेन मेन पॉइंट्स पे फोकस करेंगे, ठीक है? तो देखो मेन मेन पॉइंट्स पे फोकस करेंगे और आप जो है हिंदी इसके एक बार बुक से ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है? तो देखो एन के अकॉर्डिंग मेन हमें तीन टॉपिक्स पढ़ने हैं। सबसे पहला आता है definition and synonym of term क्रिया, शरीर एंड शारीर, ठीक है? तो ये हम पहले ही हमें क्लियर है कि शरीर, शारीर और शरीरी क्या फ़र्क होता है। तो सबसे पहले अब शरीर की परिभाषा की बात करें तो इसमें आती है तत्र शरीरम। देखो मैं जो श्लोक बताऊंगा याद करने के लिए वो आपको डेफिनेटली याद करने हैं, बाकी आपको जो भी याद करना है वो आपकी इच्छा के अनुसार कर लेना। तो देखो ये वाला याद करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तत्र शरीरम नाम चेतनाधिष्ठान भूतम पंच महाभूत विकार समु पंच महाभूत विकार समुदायत समुदायत आत्मकम संयोग वाही। तो, तो कहने का मतलब है जो चेतना का अधिष्ठान हो, चेतना यानी आत्मा, जिसके घटक पंच महाभूतों के विकारों से निर्मित हो और ये घटक समत्व की अवस्था में रहकर संयोग से कार्य करते हो, उसे शरीर कहते हैं। क्लियर है? ठीक है। उसके बाद जो हिंदी है आप जो है खुद से पढ़ लेना एक बारी, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो इतना हो गया क्या शरीर की परिभाषा की बात जो है आ, हमें क्लियर हो गई है, ठीक है। नेक्स्ट आता है देखो इसके बाद आ, हम बात करें तो उसके बाद आता है शरीर के पर्याय की बात करें तो देखो शरीर के पर्याय क्या रहते हैं। आयुर्वेद में मुख्यतः चार पर्याय होते हैं, क्या क्या? शरीर, देह, काय और पुरुष, ठीक है। तो मैं मेन मेन श्लोक बता देता हूँ, हिंदी आप खुद से पढ़ लेना, ठीक है, बड़ी सिंपल सी हिंदी है। देखो कम वेटेज वाला टॉपिक है तो इसमें हम ज़्यादा टाइम पास नहीं करेंगे, मेन मेन चीज़ें पढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि मेन जो बड़े बड़े मार्क्स के चैप्टर होते हैं उन पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए, इसी को स्मार्ट स्टडी कहते हैं। शरीर में ये याद कर लेना, शीरियते शीरियते इति शरीरम और दूसरा शीरियते हिनस्ति आत्मानम इति शरीरम। मतलब सिंपल सी बात है कि ये कहा जाता है कि हाँ सतत शरण हो रहा है, मतलब जिस पदार्थ का शरण हो रहा है उसे शरीर कहा जाता है। नेक्स्ट आता है देह की बात करें, इसका दूसरा पर्याय क्या है हमारे पास, देह रहता है। तो देह का रहता है श्लोक है देह उपचते उपच उपचय धातु से निष्पन्न हुआ है। उपचय का अर्थ क्या है, शरीर को पुष्ट करना, तो ये हो गया। उसके बाद काय की बात करें, काय के लिए क्या है, ठीक है, हिंदी आप एक बार रीड कर लेना, कुछ खास हिंदी है नहीं इसमें। काय की बात करें, चियते अन्न चियते आदि भी इति काय, ठीक है, इसका शरीर का ही क्या रहता है, पर्याय रहता है, यानी संचय या भोज्य पदार्थ का ग्रहण, पाचन तथा उसका आत्मसातकरण एवं शरीर के अनुरूप आकार प्रदान करने वाले द्रव्यों के अनुरूप परिवर्तन करके अंग प्रत्यंगों का निर्माण करना तथा श्वास प्राप्त ऑक्सीजन से ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो इसमें ये हो गया। उसके बाद क्या आता है, तो बेसिकली इसमें दो तीन मार्क्स का है ना, तो मेन क्या आएगा आपका, वाइवा में भी वन वर्ड क्वेश्चन आएंगे और एमसीक्यूज आएंगे यूजुअली। उसके बाद क्या रहता है, पुरुष की बात करें, पुरुष में क्या रहता है, पूरी शरीर है शेते निवसित इति पुरुष। क्लियर हो गया? ठीक है तो शरीर के परिभाषा क्लियर हो गई और उसकी क्रिया पर्याय भी क्लियर हो गए। नेक्स्ट आता है क्रिया की बात करें तो देखो क्रिया की बात करें तो क्रिया क्या रहता है? शरीर क्रिया दो शब्दों से मिलकर बना है। क्या क्या? शरीर प्लस क्रिया, ठीक है? ये वाला श्लोक याद कर लेना, प्रयत्नादि कर्म चेष्टितुम उच्यते, ठीक है? ये वाला याद कर लो, नीचे वाला छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। यानी जीवन के जो लक्षण बताए गए हैं, उनसे शरीर का पोषण हो गया, ठीक है? धारण हो गया, यापन, प्रजनन आदि क्रियाएँ जो होती है, और ये सारी शरीर की क्रियाएँ ही हैं। क्लियर है? तो क्रिया के बारे में बात हो गई हमारी। उसके बाद आता है हमारे पास तो क्रिया, वही है, अब क्रिया की बात करें तो इसके पाँच भेद है, उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण, गमनानी, कर्माणी, ये सारी चीज़ें आप एक बार रीड कर लेना, इसमें कुछ खास बात है नहीं, ठीक है? तो ये वाली बातें क्लियर हो गई, शरीर हो गया, शरीर हो गया। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है डिस्क्रिप्शन ऑफ शरीर दोष एंड मानस दोष। अब देखो दोष क्या है, शरीर दोष रहते हैं और मानस दोष रहते हैं। सबसे पहला श्लोक जो हमें याद करना है वो क्या है, शरीरेंद्र सत्वात्म संयोगी धारी जीवितम, ये सबको याद ही होगा, बहुत ही कॉमन श्लोक है, ठीक है। यानी शरीर इंद्र मन और आत्मा के संयोग को क्या कहते हैं, शरीर जीवित कहा जाता है, और इसमें शरीर और मन की ही प्रमुख है। नेक्स्ट आता है उसके बाद तो शारीरिक दोष की बात चल रही है, तो शारीरिक दोष में मेन क्या रहता है, मेन ये वाला श्लोक याद करना है आपको, वायु पित्तम कफश्चेति त्रयो दोषा समासतः। क्लियर है, यानी वात पित्त और कफ ये तीनों दोष क्या रहते हैं, जो मेन दोष रहते हैं शारीरिक दोष जो है इन्हें ही कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये सारी बातें आप हिंदी देखो खुद से पढ़ लेना, मैं आउटलाइन बता रहा हूँ कि क्या क्या आपको फोकस करना है। उसके बाद मानसिक दोष की बात करें तो मानसिक दोष में श्लोक है ये वाला, मानसः पुनरोदिष्टो रजश्च तमेव च, यानी क्या क्या है, रज और तम जो है मेन मानस दोष होते हैं, सत्व रज सत्व तो गुण होता है इसलिए उसमें नहीं काउंट करते। क्लियर है, मानस दोष हो गया। उसके बाद क्या रहता है, ये वाली बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट आता है हमारा जो लास्ट टॉपिक बचता है वो क्या है, म्यूचुअल रिलेशनशिप बिटवीन त्रिगुण त्रिकाल एंड पंचमहाभूत, ठीक है। तो देखो इन दोनों को मैंने एक जगह लिखा हुआ है, एकदम आपको क्लियर हो जाएगा इन तीनों में फ़र्क, इन तीनों में क्या क्या जो है रिलेशन है। तो देखिए क्या है इसमें बेसिकली। तो देखो सबसे पहले बात करें हम वात पित्त और कफ, क्या है हमारे तीन दोष है। अब इसमें पंच महाभूत का कैसे रिलेशन है, तो देखो वात में क्या रहता है, वायु और आकाश, याद करने के लिए वी ए है ना, तो वायु और आकाश पहले दो वर्ड में ही हमारा जो है आंसर छुपा हुआ है। पित्त में अग्नि होती है, बच्चा बच्चा जानता है। कफ क्या रहता है, पृथ्वी और जल, बस याद करना। तो ये क्या हो गया, दोष और पंचमहाभूत की, ठीक है, उसमें क्या रिलेशन हो गया। उसके बाद धातु और पंचमहाभूत की बात करें, सारे रिलेशन हमें एकदम क्लियर होने चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर शरीर वाले चैप्टर में बात करें मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं आपके, ठीक है। तो रस रक्त मांस में दस्ती मज्जा शुक्र, रस में जल है, रक्त में अग्नि प्लस जल, ठीक है? मांस में पृथ्वी, मेद में जल प्लस पृथ्वी, अस्थि में पृथ्वी और वायु, मज्जा में जल, शुक्र में जल। तो देखो याद सिंपल कैसे करना है? रस में और मज्जा और शुक्र, पहला और लास्ट दोनों जल रहता है, उसके बाद बाकी आप देख लो, ठीक है? उसके बाद मल की भी बात कर लें। अब मल में क्या रहता है? पुरीष, स्वेद और मूत्र है। पुरीष में पृथ्वी, स्वेद में जल और मूत्र में अग्नि। क्लियर है? देखो ये तो याद ही करना है, इसमें मैं बता सकता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा, याद आप ही को करना है। ट्रिक भी बता दिया मैंने कैसे याद करना है। उसके बाद त्रिकोण देखो हमने सीक्वेंस में याद किया, आकाश वायु अग्नि जल पृथ्वी। तो देखो आकाश वायु, तो आकाश में सत्व है, वायु में रज, ठीक है। अग्नि में क्या रहता है? सत्व प्लस रज, ऐसे याद करो ना, आकाश में सत्व रज, नेक्स्ट में सत्व प्लस रज, सिंपल। आकाश वायु अग्नि, जल में क्या है? सत्व प्लस तम, और लास्ट में क्या बच गया? सत्व हटा दो तम। क्लियर है? ये सारे रिलेशंस जो है ये सारे क्लियर हो गए, ठीक है। तो देखो मेन हमारी यही तीन टॉपिक्स हैं जो आपको याद करने हैं। उसके बाद एक बार बुक से आप ज़रूर चैप्टर को रीड कर लेना, ठीक है। बहुत ही सिंपल चैप्टर है, मेन मेन जो था वो मैंने बता दिया, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, पढ़ते रहिए।